आने वाली पाँच तारीख को हमारे राजेश जून भाई साहब उनको अपना एक एक कीमती वोट देके विजयी बनाए। मेरी आपसे विनती है कि एक एक वोट उनके लिए और हमारे लिए, क्योंकि अगर हम वोट देंगे तो ये लगा लो कि हमारी जीत है, राजेश भाई साहब की जीत नहीं है।
बहादुरगढ़ विधानसभा क्षेत्र के सेक्टर नौ ए में इस वक्त मैं मौजूद हूँ। आपको बता दें कि यहाँ के जो लोग हैं, स्थानीय लोग हमारे साथ मौजूद है। सचिन जून जो यहाँ से निर्दलीय प्रत्याशी राजेश जून उनके सुपुत्र हैं, यहाँ पर चर्चा करने के लिए आए थे, लोगों से मुलाकात करने के लिए आए। पहले सचिन जून से बात करेंगे, फिर यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं एक एक करके उनसे बात कर लेते हैं। सचिन भाई लगातार डोर टू डोर भी कर रहे हैं, अब जनसभाएं भी कर रहे हैं, अब शहर का दौरा भी चल रहा है, पार्क में आए सेक्टर नौ ए, कैसा समर्थन मिल रहा है?
देखिए, सेक्टर नौ ए के हम खुद रहने वाले हैं, हमारा मकान यहीं सेक्टर नौ में, नौ ए में है। ये हमारा घर है, अपने घर में छोटा सा आज एक हमने प्रोग्राम रखा था। मेरे मेरे ख्याल से आज आज सेक्टर नौ में हमारे दो नौ ए में दो प्रोग्राम थे। और मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये तो हमारा घर है, घर से तो मजबूती मिलती है, यहाँ से तो सारे मेरे केवल आशीर्वाद हमने यहाँ पे लेने के लिए मैंने आना था। वोट की अपील करने की ज़रूरत तो बाहर होती है। ये मेरा ये मेरा परिवार है।
वही बात है, घरा खीर तो बाहर खीर।
हाँ, ये सच्चाई बात है, घरा खीर तो बाहर खीर। तो यहाँ तो आड़े तो खीर खवा दी है, ये बाहर की तैयारी है। और मैं आपको बता दूँ, पूरा बहादुर हल्का मेरे पिताजी ने एक परिवार इस हल्के को माना है और हमारा पूरा परिवार ये बहादुर हल्का आज इस बार अपने बेटे, अपने भाई राजेश जून जी को चुनने जा रहा है। सिलाई मशीन के निशान पर बटन दबा करके हमारे को बहुत ज़्यादा, मैं ये आपको पत्रकार साहब बता देता हूँ, इस बार बहादुरगढ़ में एक तरफा कम से कम 50 प्रतिशत वोट लेकर के निर्दलीय प्रत्याशी जीतने जा रहा है। रिकॉर्ड बनेगा बहादुरगढ़ का।
चलिए यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं एक एक करके उनसे भी बात कर लेते हैं। जी, क्या माहौल है आपकी बार सेक्टर नौ ए में?
बहुत अच्छा भाई, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट जीत, अस्सी परसेंट वोट राजेश जून के हैं। और बहुत अच्छा आदमी है, बहुत अच्छे इनके बच्चे हैं, बहुत सुनीता जी है, वो हमारी सहेली है, हमारे तो घर की है। बहुत अच्छा, हम कभी भी इनके घर में जाकर 24 घंटे में कभी भी जा सकते हैं, 24 घंटे इनके दरवाजे खुले हैं और हमारे लिए ये हमेशा तैयार हैं और 100 परसेंट जीत है जी।
सुनीता जून आपकी सहेली है, बता रहे हैं, मैं सहेली की मदद करोगे?
जी बिल्कुल, हम तो सुनीता जून के साथ ही है, वो हमारी दोस्त भी है और एक तरफा ही है, मतलब वो ये उसके लिए मतलब हमें पहली बात तो सोचने की ज़रूरत नहीं है किसी को भी, और पूरा सेक्टर जानता है वो कितने हम्बल इंसान है, ये चीज़ें सभी जानते हैं। भाई सुनीता जून, राजेश जून, उनके बच्चों को हम पर्सनली जानते हैं, वो ना किसी को परेशान करना ना मतलब बहुत अच्छे इंसान है। पर्सनल लेवल पे भी हम ये है कि बस वैसे सपोर्ट हमारा हंड्रेड परसेंट उधर ही है। हम तो ये चाहेंगे पूरा सेक्टर भी उनको यूज़ करें, हम तो पर्सनली हमारी दोस्ती है उनसे वैसे तो हम तो चाहेंगे सभी उनको एक बार यूज़ करके देखे, भाई ऐसा है कि वो सभी के लिए अच्छे है, ऐसा नहीं है अगर भाई वो किसी को नुकसान है या फिर अब जैसे राजेंद्र जून को वोट दे भी दिया, उस इंसान की किसी ने शक्ल ही नहीं देखी है पूरे सेक्टर में, तो फिर उसको वोट दे के फ़ायदा, वेस्ट करने का फ़ायदा क्या है?
अब जैसे आप किसी दूसरी पार्टी का, मैं किसी का चलो पर्सनली नाम नहीं लूँगी, तो भी है जब कोई इंसान इतना ही अच्छा है तो फिर उसके एनिमी क्यों बनते हैं, ये भी तो चीज़ देखो। इन लोगों की जैसे वही चीज़ है कि सुनीता ये जून है, इसका तो मतलब इन लोगों का तो सभी जानते हैं कि भाई ये हॉस्पिटल के उससे भी मदद कर रहे हैं सब लोग। कभी भी हमने खुद भी देखा है भाई, हम जब जाते हैं तो पर्सनली ये बोलते हैं कि भाई ये हमारे जानकार हैं और खुद मिलने आते हैं पेशेंट से, ये भी चीज़ है। तो इसलिए मैं तो सभी से कहूँगी और वो एक तरफा ही जीतेंगे भी, ये भी चीज़ है। धन्यवाद।
क्या माहौल है भाई साहब?
माहौल के लिए ऐसा है कि हमारे ये सैक्टर नौ के अपने स्थानीय निवासी हैं और हम ये कहेंगे कि ये राजेश जून जी अकेले नहीं लड़ रही है, जितनी जनता यहाँ पे आप देख रहे हैं ये हम सब मिलके चुनाव लड़ रहे हैं और आने वाली पाँच तारीख को एक तरफा हम जो है इसको राजेश जी को जिताएंगे। जो इनका सिलाई मशीन का चुनाव चिन्ह है, इसमें एक तरफा जीत है। यहाँ पर बहुत अच्छा माहौल है अभी तक, जितना भी हम लोगों ने प्रचार करके देखा है, घूम के देखा है, तो आप ये मान के चलो कि आने वाली पाँच तारीख के बाद जो रिजल्ट आएगा उसमें राजेश जून जी की जो है जीत निश्चित है। Thank you.
कुछ कहना चाह रहे
हाँ जी, इन्होंने देश सेवा की है, उससे अच्छी ये समाज सेवा करके दिखाएंगे। जो इतनी अच्छी देश सेवा करके आए हैं, समाज सेवा भी बहुत अच्छी करेंगे, ये हमारा विश्वास है।
देखो हवा की बात ऐसा है कि हमने खुद मार्केट में कई बार गए हैं तो हम सुनते हैं कि भाई किसको वोट है किसको, और हम भी ऐसे जिक्र कर देते हैं किसी को भी, तो वो भी यही बोलते हैं कि हम आदमी तो बीजेपी के हैं पर हम उनको टिकट नहीं मिली और वैसे भी उनके साथ धोखा भी हुआ है, तो वोट हम राजेश जून को ही देंगे। एक बोले कि हम कांग्रेस के आदमी हैं, हमारे साथ हुआ था ये, खुद हम गए थे मार्केट में, तो आदमी हम कांग्रेस के ही हैं, पर ये है कि उनके साथ वो गलत भी हुआ है। और दूसरा ये है कि भाई एज ए इंसान समाज से भी जाए तो हम वोट हम राजेश जून को, तो ये चीज़ हमने बहुत लोगों से सुनी है, पार्टी चाहे उनकी कोई भी हो पर वोट राजेश जून को ही जाएगा।
धोखे का बदला लेंगे इस बार?
उनतीस तारीख को दिखा देंगे, अभी ऐसे बताने से कुछ नहीं होगा, उनतीस तारीख को दिखा देंगे एक तरफा कैसे इलेक्शन होता है। अभी तक तो ये सोच रहे थे कि भाई सब जगह पर अपने प्रचार कर रहे हैं, लेकिन उनतीस को क्लियर हो जाएगा कि अस्सी परसेंट से ऊपर वोट है और ये आप लोग भी देखोगे सभी।
उनतीस तारीख को शक्ति प्रदर्शन करेंगे राजेश जून और पाँच तारीख को मतदान है। आइए जान लेते हैं क्या माहौल है।
राजेश जून के क्यों यहाँ के बाशिंदे हैं, ये तो बंडा बेचिंता रहो, पूरा ढोला ठोक दें पाँच तारीख।
क्या कहना है जी?
राजेश जून एक नंबर पर है जी के बाद बहुत ही अच्छी, बहुत समाज सेवी है, अच्छे काम करेंगे, अच्छे वो ना साथ है। हाँ,
क्या माहौल है भाई साहब सेक्टरों का?
फिफ्टी परसेंट में राजेश अकेला है, फिफ्टी परसेंट में बाकी सारे हैं। इससे अच्छा कैंडिडेट कोई और है भी नहीं, क्योंकि राजेंद्र जून से ने तो धोखा किया इसके साथ, इसलिए लोग उससे बदला लेना चाहते हैं और वो बदला लेके रहेंगे पाँच तारीख को।
उम्मीद है राजेश जून से कुछ काम हो पाएंगे?
अरे काम ही काम होंगे तो हमारे तो घर का आदमी है, यहीं रहता है, हमारे तो खूब काम होंगे और सबके ही होंगे, पूरे हल्के के होंगे, हमारे नहीं पूरे हल्के के काम होंगे। ऐसा नहीं है कि यही का होगा, पूरे काम होंगे।
क्या कहेंगे जी राजेश जून को लेकर?
जून वो सबसे बढ़िया आदमी है, मिलनसार आदमी है, हमारे सेक्टर का आदमी है। ऐसा नहीं है कि सबके काम करने वाला, मिलजुल के चलने वाला सबसे बढ़िया इंसान है। है आने वाला टाइम में आने वाले विधायक श्री राजेश जून ही है। कम से कम अस्सी हज़ार वोट लेके यहाँ से विजयी होके बना के भेजेंगे।
यहाँ बड़ा दावा किया जा रहा है, अस्सी हज़ार वोटों से विजय होंगे राजेश जून, ऐसा बताया जा रहा है। सेक्टरों में गांव का दौरा भी हमने किया है, गांव में भी इसी तरीके का माहौल हमने आपको दिखाया था। इसी तरह की और भी वीडियो से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।